स्टार्ट। जुलाई महीने में देश का सिर आकाश से भी ऊंचा हो गया जब अत्याधुनिक तकनीक वाले राफेल फाइटर जेट विमानों का बेड़ा फ्रांस से अंबाला एयरबेस की धरती पर उतरा। अगर बीच में कोई मौसम संबंधी दिक्कत होती तो इसे जोधपुर एयरबेस पर लैंड किया जाता। इन विमानों को दुनिया के बेहतरीन लड़ाकू विमानों में से एक माना जाता है। नवंबर माह में तीन और राफेल विमान गुजरात के जामनगर एयरबेस पहुंचे। भारतीय वायुसेना में शामिल इन विमानों में रडार से बच निकलने की युक्ति मौजूद है। बहुत ऊंचाई वाले एयरबेस से भी उड़ान भरने में सक्षम राफेल काफ़ी ठंडे मौसम में भी तेजी से काम कर सकते हैं। फिलहाल बाकी बचे सभी विमान साल 2023 तक भारत पहुंच जाएंगे। बीते तेईस साल में भारत द्वारा लड़ाकू विमानों का यह पहला बड़ा अधिग्रहण है। यह वायुसेना में शामिल सबसे घातक विमानों की श्रेणी में से एक होगा। पहरा। ट्रिपल तलाक इस्लामिक कानून के तहत तलाक की एक प्रक्रिया है। यह प्रथा बहुत पुरानी है। 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश राज्य चुनावों के लिए एक अभियान चलाया, जिसके तहत मुस्लिम महिलाओं ने तीन तलाक को खत्म करने के लिए अपनी आवाज़ उठाई। इसके बाद केंद्र सरकार ने इन महिलाओं के मुद्दे का समाधान ढूंढना शुरू किया। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के आधार पर भारतीय संसद में ट्रिपल तलाक यानी तीन तलाक विधेयक पेश किया गया। अक्टूबर महीने की शुरुआत अपने साथ ले आई सालों पहले देखे गए सपने का साकार नज़ारा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सामरिक रूप से महत्वपूर्ण, सभी मौसम में खुली रहने वाली अटल सुरंग का हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में उद्घाटन किया। दुनिया के इस सबसे लंबे राजमार्ग पर बनी सुरंग की लंबाई छियालीस किलोमीटर है, जिसके खुल जाने से मनाली और लेह के बीच की दूरी छियालीस किलोमीटर कम हो गई। सुरंग को हिमालय की पीर पंजाल की पर्वत श्रृंखलाओं के बीच अत्याधुनिक विशिष्टताओं के साथ समुद्र तल से करीब तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर बनाया गया है। इस सुरंग पर तेज़ी से काम चल रहा था। हालाँकि इस सुरंग के निर्माण में निर्धारित समय से चार साल का अतिरिक्त समय लगा है। पहले इस सुरंग का निर्माण छह साल में पूरा होना तय किया था। कोरोना के चलते भी इसका काम थोड़े समय के लिए रोका गया था। इस सुरंग की घोषणा वाजपेयी सरकार में हुई थी। रोहतांग दर्रे के नीचे सुरंग बनाए जाने का ऐतिहासिक फैसला देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा लिया गया था। इस सुरंग का नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर सरकार ने रोहतांग दर्रे के नीचे की रणनीतिक सुरंग का नाम अटल सुरंग रख दिया है। पहरा। मैं एक सरकारी स्कूल की टीचर हूँ। धन संपदा की कभी कमी नहीं रही। सो मेरा स्वभाव भी ऐसा था कि कम की तो बात ही मत करो। मेरा पर्याप्त संसाधनों से भी गुजारा नहीं होता था। मैं हमेशा महँगी और लगभग अनावश्यक चीज़ों पर भरपूर पैसे खर्च कर देती थी। अगर कोई तोहफ़ा या चीज़ पसंद न आए तो स्वीकारने से भी साफ़ इनकार कर देती थी।
एक बार की बात है, मैं अपनी फूफी के बेटे की शादी में आई थी। शादी बेहद धूमधाम से संपन्न हुई। फूफी ने मुझे उपहार स्वरूप विशेष रूप से कोसा की साड़ी गिफ्ट की, पर मैंने अपने स्वभाव अनुसार साड़ी देखते ही नाक मुंह सिकोड़ लिए। फूफी ने मेरे हाव भाव से अंदाजा लगाते हुए पूछा, क्या हुआ? ये साड़ी तुम्हें पसंद नहीं आई? इस साड़ी में कुछ ऐसा खास नहीं है जो मुझे पसंद आए। बस क्या था, फिर तो फूफी को गुस्सा आ गया और इठलाते हुए बोली, ये साड़ी पूरे पाँच हजार की है। महंगे परिधान और आराम तलब जीवन पसंद करने वाली महिला ने जब देखी तंगहाली में गुजर करते लोगों की स्थिति, तब उसने समझा जरूरत और विलासिता के बीच अंतर और बदला अपना स्वभाव।